आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ और हमें पता है कि Skull के जो Joints होते हैं वो Particularly Immovable Joints के नाम से जाने जाते हैं Immovable मतलब जो Attached रहते हैं और Move नहीं करते हैं वाईबर नेक्स्ट अगर बात करें जो In हैं तो In Particular पाया जाता है In the Shoulder और Shoulder के जो Joints होते हैं उसको हम लोग Wall and Socket Joint के नाम से जानता है और Particularly इस Joint के बारे में अगर बात करें तो ये क्या करता है तो ये Movement Provide करता है In 360 डिगरी जो कि हम लोग Arms का Rotate कर पाते हैं वहीं अगर ओ का बात करें तो ओ जो है ये Particularly हम कह सकते हैं कि जो Vertibree में पाये जाते हैं और Vertibree में जो पाये जाते हैं उन Joint का अगर बात करें आपर हम लोग Vertibree लिख लेंगे और Vertibree में जो Joint पाये जाते हैं वो क्या हो जाते हैं वो Basically Slightly Move कर पाते हैं और इसलिए इनको Slightly Movable Joint के नाम से जाना जाता है यहाँ पर हम लोग Slightly Movable Joint लिख लेंगे और उसके बाद जो यहाँ पर पाया जाता है जो कि यहाँ पर P है वो है यहाँ पर Knee और Knee में जो Joint पाये जाते हैं उसको हम लोग Hinge Joint के नाम से जाते हैं और Hinge Joint एक ऐसा Joint है जो कि सर्फ One Sided Movement की यहाँ पर Provide करता है तो इसी तरीके से अगर हम लोग देखे तो यहाँ पर जो जो Options है उसमें से M जो है वो हो जाएगा A Movable जहाँ पर A और C जो है वो गिवन है फिर अगर Ball and Socket का बात करें तो N जो है वो Ball and Socket है जो कि यहाँ पर हम लोग C में देख सकते हैं फिर जो कि हिंज बोला गया है और जो कि यहाँ पर बोला गया Slightly Movable इसलिए जो Correct Transler हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर Third Option और उसी को हम यहाँ पर टिक कर लेंगे Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर हो सा आज जी डाउनलोट करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीज़ें अपने डाउट्स 84444 पर